सनिवार की ब्रत कथा, सिरी हनुमान जी, सिरी नर्शिंग जी तथा सनी भगवान की ब्रत कथा, भगवान सिरी महादेव ने सनत कुमार से कहा, हे सनत कुमार, आप मैं तुमसे सनिवार के ब्रत की बीधी कहूंगा, जिसके करने से मनुष्य को मनता नहीं होती, स्रावन मास में सनी बार के दिन तीन देवताओ, स्री नर्सिंग, स्री हनुमान तथा सनी कार्चन करना चाहिए दिवार में या खम्भे पर नर्सिंग जी की मुर्ती बनवा कर लिख कर लच्मी सहित जगतपती नर्सिंग को हल्दी सहित चंदन नीले अथ्वा पीले फूलो द्वारा अर्चन करना चाहिए खिचरी तथा हाथी चकसान के नेवत का भोग लगाना चाहिए आप भी खिचरी आधी का परसात पाकर ब्रामन को भोजन करवा कर भगवा नर्सिंग को तीलों के तेलिया सुद घी में नहलाना चाहिए सनी बार को जब कामों के लिए तेल को स्रेष्ट कहा गया है सनी बार के दिन ब्रामन तथा सुहागिन्यों को देह में लगाने के बास्ते तेल देना चाहिए सनी बार को स्वयम, स्वाप परिवाहर, दे में तेल लगा कर असनान आदि से पवित्र होकर उरत की दाल की चीजे भोग लगाने के लिए तयार करने चाहिए। पर निवास करती है। धने धाने की ब्रिधी होती है और निशंतान पुत्रवान हो जाता है। इस संसार में हर परकार का सुख भोग कर आंत में उसे बैकोंड की प्राप्ती होती है। भगवान नर्शिंग के बर तथा फर्शाथ से उसकी गंत व्यापनी सुंदर कृती होती है। हे सनत कुमार मैंने तुमको भगवान नर्शिंग का उत्तम ब्रद बतलाया है। इसी तरह मनिश्य को सनी का भी ब्रद करना चाहिए। अब मैं तुम्हें सनी के ब्रद के सम्मध में बतलाऊंगा। दियान पूर्बक सुनो। एक लंगरी ब्रामन या उसके ना मिलने पर किसी आन्य ब्रामन को तील का तेल मलकर गर में पानी से असनान करवा कर उपर नर्शिंग जी की ब्रत में बतलाया गया भोजन करवा कर सनी के प्रियत्र तेल, लोहा, तील, उरद तथा कंबल का दान कर करना चाहिए इससे सनी देव पर्षन होंगे मन में ऐसा विचार करना चाहिए सनी देव को तीलों की तेल से नहलाना चाहिए सनी देव की पूजा के लिए तील उरद तथा चावल उत्तम आने गये हैं हे सुम्य अब मैं सनी देव के ध्यान के बतलाओंगा आप साभान होकर सनी चर का रंग काला है गती मंद है कस्यप गोत्र है सनी का जन्व सौराष्ट देश में हुआ है सूर्य नारायन पुत्र बरदाता है इंद्र नील मनी तुल्य कांदी मान है बान धनुष्य तथा सुल्धारी है गिद की सवारी है यम आधी देवता है कस्तूरी अगर चंद तथा गुलबुल और नेवद में ऊरद की खिचरी पढ़िया है सनी के अर्चन में लोही के प्रतिमा बनानी चाहिए दान देने के लिए काले रंग का ब्रामन उत्तम है उसे दो काले कपरे तथा काले रंग की गाय बच्छरे सही दान में देनी चाहिए और प्राथनावा तूती करनी चाहिए ध्यान पुर्वक सुनो राजा नल का राजय जब चला गया था तो राजा नल ने सनी देव की आराधना की थी सनी देव ने परशन होकर उन्हें दुबारा राजय प्रदान किया था मनुष्य को चाहिए कि वह इस परकार सनी देव की आराधना कर कहे कि मेरी उपर सनी देव परशन हो निला जन के तुल्या कृतिमान आतिमंद भ्रामी चाया नामक इस्तिरी से सुर्य द्वारा उत्पन सनी चर को मैं नमस्कार करता हूँ मंडल कोन में इस्तित पिंगल नामक सनी देव को मैं नमस्कार करता हूँ हे देवेश मुझ आति दिन पर क्रिपा करो इस परकार इस्तूती द्वारा बारंबार परनाम करना चाहिए सनी देव की अर्चन में सन्नो देवी इस मंत्र का इस्वरन करें इन बर्नों के लिए बैदिक मंत्र तथा छुद्र के लिए नाम मंत्र कहा गया है जो प्राणी सापधान मन से बिधी द्वारा सनी देव का अर्चन करता है उसी स्वपने में भी किसी परकार का भय नहीं सता था हे स्वाम्य जो मनुष्य इस परकार ब्रत करेंगे और स्रावन मास के प्रतेक सनिबार को भक्ती सहीत अर्चन करेंगे उनके यहां सनि द्वारा कभी पीरा नहीं पहुँचेगी सनि जन्म रासी से पहले दुसरे चौथे पाचवे शातवे आठवे नवे तथा बारवे अस्थान में हो तो सदा पीरा पहुँचते हैं उनकी सांती के लिए मनुष्य को सामागिन इस मंत्र का जब करना चाहिए और सनि की परशन तक लिए इंद्र निल्मनी का दान करना चाहिए हे ब्रीब आब में तुम्हे भी स्री हनुमान जी को परशन करने की उत्तम वीधी बतलाऊंगा स्रावन मास में सनी के दिन स्री हनुमान जी की प्रियर्थ अभिष्यक तीलों के तेल द्वारा रुद्र मंत्र से करना चाहिए तेल मिश्रित सिंदूर को उनकी देह में लगाना चाहिए जपा, अर्क तथा मदार माला से अर्चन करके न्यावत के लिए उरत के बड़े तथा अन्य उपचारों द्वारा जथा सकती भक्ती और स्रधा द्वारा अर्चन करना चाहिए खनुमान, अंजनिशूत, बायूपुत्र, महाबली, रामेष्ट, फालगुन सखा, पिंगल, आमीत बिक्रम, आवधिक्रमन, सीता सोक, बिनासक, लच्मन, प्रान्धाता तथा असगिर्यु दर्पह, इन बारा नामों को जो सुभा उटकर पढ़ता है उस मनुष्य को कभी कष्ट की अनुभूती नहीं होती, तथा उसको स्वामपूर्ण एसोड्य प्रात होता है इस परकार स्रावन मास के सनिवार को जो मनुष्य हनुमान्ज की आराधना कर लेता है, उसका सरीर बज्र के तुल्य मजबूत हो जाता है और कारे करने में तिजवान हो जाता है, वह बुद्धी बिबेक से बीभूसित हो जाता है, उसकी सत्रू नैश्ट हो जाते हैं, और मित्रों की ब्रिद्धी हो जाती है सिरी हनुमान जी के परसाथ से वह प्राक्रमी तथा बैभवसाली हो जाता है, सिरी हनुमान जी के मंदिर में बैठकर जो प्रानी हनुमत कवज का एक लाख पाठ करता है, वह अनीम आदि सिद्धियों का साधक हो जाता है, तथा उसके दर्शन से यच, राक्षैस और बैता तुरंत भाग खरे होते हैं सनिबार को पीपल का अस्पर्ष तथा अर्चन करें सनिबार को ही पीपल का अस्पर्ष करना चाहिए इसके अलावा और किसी दिन पीपल का अस्पर्ष नहीं करना चाहिए सनिवार को पीपल का अर्चन सातो दिन करना चाहिए, प्रेम से बोलिये हर हर महादेव